राजस्थान के राजपाल कलराज मिश्रप ने पूरे परिवार के साथ आयोध्या पहुचे इस दोरान उन्हें सरकिट हाउस में गार्ड आफ ओनर दिया गया इससे पहले महर्शिवालमी की एरपोर्ट पर अधिकारियों ने इनका स्वागत किया आयोध्या पहुचने पर राजपाल कलराज मिश्रा ने कहा कि भव मंदिर में भगवान राम की प्रान प्रतिष्ठा के बाद पहरी बार वो दर्शन के लिए राम नगरी आयोध्या पहुचे हैं भव में मंदिर बन जाने के पश्चात प्रान प्रतिष्ठा हो जाने के बाद मैं प्रतम बार अध्या में आ रहा हूँ राम लड़ा के दर्शन करने के लिए सौहाविक है कि जिस मंदिर के निर्माण के लिए कोट कोट लोग लगे रहे आंदोलन रत रहे हम सब लोग भी उसमें सहभागी थे जब बन गया तो मन को कितनी प्रसनता हुई है इसकी इसको प्रगट नहीं किया जा सकता और आज आ करके तो मुझे लग रहा है कि मैं मिलकुल अपने कुछ धन्य महसूस कर रहा हूँ